क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने जेपी आंदोलनकारियों को पेंशन देने की घोषणा की है? A Madhya Pradesh, B Bihar, C Jharkhand, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब है C Jharkhand. Question number two, Jharkhand Dham किस जिले में है? A Bokaro, B Giridih, C Hazaribagh, D Dumka. आपका सही जवाब है B Giridih. Question number three, राज्य में किस स्थान पर सूर्य मंदिर स्थित है? A Deoghar, B Netarhat, C Bundu, D Itkhori. आपका सही जवाब है C Bundu. Question number four, कृषि में झारखंड का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है? ए निचली सरनो घाटी क्षेत्र, बी उत्तर पूर्वी सीमांत कृषि प्रदेश, सी हजारीबाग पठार का कृषि प्रदेश, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब है बी उत्तर पूर्वी सीमांत कृषि प्रदेश। क्वेश्चन नंबर फाइव, झारखंड का कितना प्रतिशत भाग कृषि कार्य हेतु योग्य है? ए चौहत्तर प्रतिशत, बी सड़सठ प्रतिशत, सी अस्सी प्रतिशत, डी सतहत्तर प्रतिशत। आपका सही जवाब है डी सतहत्तर प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सिक्स, झारखंड में सिंचाई के लिए किस संसाधन का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है? ए तालाब झील, बी नलकूप, सी नहर, डी कुआं। आपका सही जवाब है डी कुआं। क्वेश्चन नंबर सेवन, झारखंड के किस क्षेत्र में नलकूप के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? A Ranchi, B Palamu, C Godda, D Lohardaga. आपका सही जवाब है D Lohardaga. Question number eight, राज्य में कुएं से सिंचाई की जाने वाला क्षेत्र है? A Ranchi, B Palamu, C Singhbhum, D Gumla. आपका सही जवाब है D Gumla. Question number nine, Jharkhand में लोहे इस्पात का उत्पादन कब शुरू हुआ था? ए 1913, बी 1917, सी 1918, डी 1921। आपका सही जवाब है ए 1913। क्वेश्चन नंबर टेन, झारखंड में एल्यूमीनियम उद्योग की स्थापना कब हुई थी? ए 1935 ईस्वी में, बी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में, सी 1942 ईस्वी में, डी 1940 ईस्वी में। आपका सही जवाब है बी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।